दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है आईटेल ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूं। मॉडल नंबर है itel P55 5g। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है itel P55 5g। और दोस्तों आज की इस video me mai aapko बताऊंगा इस डिवाइस को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट पीसी विदाउट laptop आप अपने itel p55 का pattern, pin या password lock रिमूव कर पाएंगे। तो यहां पे दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से pattern lock है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले तो आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। और जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे दोस्तों तो यहां पे आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना होगा। उसके बाद करना क्या है, ये जो वॉल्यूम अप बटन है आपको अप बटन को लगातार प्रेस करके रखना है। ओके, उसके बाद आप डिवाइस को ऑन करेंगे। कुछ सेकंड वेट करेंगे तो आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे आईटेल का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, जैसे ही डिवाइस ऑन होगी और आईटेल का लोगो दिखेगा, आप पावर बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को आपको लगातार प्रेस करके रखना होगा। ठीक है, कुछ सेकंड तक वेट करने के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस टोटली recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। और एक चीज ध्यान दीजिए, जब डिवाइस recovery mode पर एक्टिव होगी ना तो यहां पे आपको एंड्रॉयड लोगो दिखेगा और नीचे की तरफ लिख के आएगा नो कमांड। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से pattern lock है। मैंने आपको बताया था दोस्तों कि सबसे पहले आपको डिवाइस को पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए आप सिंपल पावर बटन को लगातार प्रेस करके रखें और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। तो मैं सिंपली डिवाइस को पावर ऑफ कर लेता हूं। ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिएगा, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको वॉल्यूम अप बटन को लगातार प्रेस करके रखना है। तो ये देखिए दोस्तों, वॉल्यूम अप बटन को मैंने प्रेस करके रखा हुआ है। ओके, और अब देखिए, अब मैं यहां से डिवाइस को ऑन करूंगा। ठीक है, कुछ सेकंड तक वेट करने के बाद डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे आईटेल का लोगो दिखेगा। ये देखिए आईटेल का लोगो दिखा। पावर बटन से मैंने अपनी फिंगर हटा ली, लेकिन वॉल्यूम अप बटन को मैंने प्रेस करके रखा हुआ है। और ये देखिए फाइनली डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो गई। और अब दोस्तों यहां से हम अपनी फिंगर हटा सकते हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों, यहां पे देखिए एंड्रॉयड लोगो शो कर रहा है और नीचे की तरफ लिख के आ रहा है नो कमांड, यानी कि डिवाइस हमारी कंप्लीट recovery mode पर एक्टिव हो गई। अब देखिए दोस्तों, यहां पे एक छोटी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो गई, लेकिन रिकवरी के जो ऑप्शंस होते हैं वो यहां पे शो नहीं कर रहे हैं, कोई भी कमांड शो नहीं कर रहा है। तो वो कैसे शो करेगा, ध्यान से देखिएगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले पावर बटन को लगातार प्रेस करके रखना होगा। ओके, उसके बाद वॉल्यूम अप बटन को आप एक बार प्रेस करेंगे तो रिकवरी के जो भी ऑप्शंस हैं सारे ऑप्शन यहां पे शो करने लगेंगे। ठीक है, ध्यान से देखिए, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूं।
तो ये देखिए, ये रहा पावर बटन, मैंने पावर बटन को प्रेस करके रखा हुआ है। ओके, अब उसके बाद ये रहा वॉल्यूम अप बटन, मैं इसे एक बार प्रेस करूंगा तो आप देखिए दोस्तों रिकवरी के जो भी ऑप्शन जो शो नहीं कर रहे थे सारे ऑप्शन यहाँ पे शो करने लगे। अब आगे देखिए आपको करना क्या है, आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसका pattern, pin या password lock ब्रेक करना है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक ऑप्शन है वाइप डेटा Factory Reset का, आपको जाना होगा वाइप डेटा Factory Reset वाले ऑप्शन पे। तो इसके लिए ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसे लगातार प्रेस करिए। प्रेस करते करते दोस्तों आप चले आएंगे वाइप डेटा Factory Reset वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना है। तो ओके करने के लिए आप पावर बटन को प्रेस करेंगे। तो मैंने पावर बटन को प्रेस किया। अब जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए दोस्तों दो न्यू ऑप्शन दिख रहे हैं, सबसे ऊपर की तरफ कैंसल, उसके बाद फैक्ट्री डेटा रीसेट। अभी आपको जाना होगा फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। तो इसके लिए ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है आप इसे एक बार प्रेस करिए, आप चले आएंगे फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आने के बाद फिर से आपको ओके करना है। तो ओके करने के लिए आप पावर बटन को फिर से प्रेस करेंगे। तो मैंने पावर बटन को प्रेस किया। अब जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस हुआ। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा तो लास्ट में दोस्तों आप देखेंगे यहां पे लिख के आएगा डेटा वाइप कंप्लीट। तो डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। तो अभी आपको करना क्या होगा, डिवाइस को रिबूट करना होगा। सबसे पहला ऑप्शन देखिए रिबूट सिस्टम नाउ का है। तो डिवाइस को रिबूट करने के लिए दोस्तों आपको पावर बटन को फिर से प्रेस करना है। तो यहाँ पे मैंने पावर बटन को प्रेस किया। अब जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस itel P55 5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। आपने देखा दोस्तों डिवाइस रिबूट हो गई और अब आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, यानी कि चालू होने के लिए। और जब आपकी डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अगर अच्छी लगती तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। अगर दोस्तों आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे-बैठे अनलॉक करवाना हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब ये देखिए दोस्तों मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और फाइनली डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो गई। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉइड सेटअप करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा नेक्स्ट पे। यहां से आप अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नीचे से सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहां से इस ऑप्शन को आपको सिंपल स्किप कर देना है। यहां से फिर से इस ऑप्शन को आप स्किप कर दें। ओके, यहां देखिए I have read ये बॉक्स है तो इस बॉक्स को चेक करें। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां से आपको एग्री करना है।
यहां देखिए दोस्तों मोर का ऑप्शन मिलता है तो आप मोर पे क्लिक करें, वंस अगेन मोर पे क्लिक करें, एक्सेप्ट आ गया, आप इस पे क्लिक करें। ओके, ये देखिए सेट स्क्रीन लॉक का ऑप्शन आ गया। तो यहां से आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैं सिंपल स्किप पे क्लिक करूंगा। वंस अगेन इस ऑप्शन को आपको स्किप पे क्लिक करना है। यहां देखिए बटन और गेस्चर का ऑप्शन आ गया, आपको जो पसंद हो वो सेलेक्ट करें। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां देखिए लास्ट में आपको मिलता है ये ब्लू कलर का एरो, इस एरो पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस itel P55 5G पूरी तरह से अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। मैंने कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा दिया। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। एक चीज और, अगर आपको ये डिवाइस परचेज करनी हो itel P55 5g तो इसके सारे कलर, सारे वेरिएंट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.